गाव के लड़के की कहानी आज की ये कहानी सुनने के बाद आप हर काम पूरी इमानदारी और मेहनत से करोगे या कह लो ये कहानी आपको मजबूर कर देगी पूरी इमानदारी और मेहनत से अपना काम करने के लिए ये कहानी है एक गाव के लड़के की घर की मजबूरी और पैसों की कमी की वजए से वो दूर शहर काम करने के लिए जाता है ताकि वहाँ से वो कुछ पैसे कमा पाए जिससे उसका और उसके घर वालों का खर्चा पूरा हो पाए वो लड़का काफी दिनों तक काम की तलाश करता है और आखिरकार उसे काम मिल जाता है वो लड़का अपना सारा काम पूरी इमानदारी और मेहनत से पूरे दिन करता है ये देखकर उसका मालिक खुश हो जाता है अब 6 महीनों तक ऐसे ही चलता है 6 महीने बाद वो लड़का अपने मालिक को कहता है अब मैं कुछ दिनों के लिए वापिस अपने घर जाना चाहता हूँ और उस लड़के को पूरी उम्मीद थी कि उसका मालिक उसे घर जाने से नहीं रोकेगा लेकिन उस लड़के के सोच से विफ्रीद उसका मालिक कहता है नहीं तुम्हें दो माहिने का थोड़ा और काम करना है और फिर उसके बाद अपने घर जा सकते हो लड़के को थोड़ा गुस्सा आता है लेकिन वो अपने गुस्से को शांत करके मालिक से पूछता है बताए ये मालिक कौन सा काम है उसका मालिक कहता है हमें एक घर खरीदना है तुम पुरे शहर में घुमो और तुम है जो सबसे अच्छा घर लगे वो घर खरीद लो और जै तुम सिर्थ दो दिनों के लिए अपने वापस जा सकते हो गाम का लड़का कहता है अरे मालिक मुझे गाम जाने में ही एक दिन लगेगा तो कैसे भला मैं दो दिनों में वापिस आ जाओ मुझे मेरे परिवार के साथ वक्त भी बिताना है मालिक खुश होकर कहता है कि अब से तुम हमेशा अपने परिवार के साथ ही रहोगे जो घर मैंने तुम्हें खरीदने के लिए कहा था वो घर तुम्हारे और तुम्हारे परिवार के लिए मेरे तरफ से एक तुफा है ये सुनकर वो गाम का लड़का खुश्वोने के वजाए मायूस हो जाता है और कहता है अगर मालिक आपने मुझे पहले कहा होता कि ये घर आप मेरे लिए खरीद रहे हो तो मैं फोड़ी और जानकारी प्राप्त करके इससे और अच्छा घर खरीदता मालिक ने कहा मैंने तुम्हें दो महीने दिये थे और दस दिन में खरीद कर तुमने तुम्हारा नुस्कान किया है इसी तरह जिंदगी में भी हमारे साथ यही होता है कहानी में जो मालिक था वो असल में वक्त था और हमेशा वक्त जाने के बाद कहते है कि अगर मुझे पाता होता तो मैं इससे भी अच्छा कर देता इसलिए आप अभी जिन्दगी में जो भी कर रहे हो उसे पुरे जुनून और मेहनत के साथ कीजिए क्या पाता आप आज जो काम कर रहे हो वो आने वाले समय में आपको जिन्दगी बदल दे